हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Anju stritching idea channel पर। फ्रेंड्स, अगर आप भी इस तरीके के ऑर्गेनाइजर बॉक्सेस खरीदने की सोच रहे हो तो अब से आपको नहीं सोचना पड़ेगा, क्योंकि आज मैं आपके लिए न्यू ट्रिक लेकर आई हूँ और बहुत ही सिंपल सा और आसान सा तरीका लेकर आई हूँ। और इस bag की अच्छी बात यह है कि आप इसको फोल्ड करके रख सकते हो जब आपको ज़रूरत नहीं है। इसके लिए हमें चाहिए वेस्ट मटेरियल। मैंने एक ये चावल गेहूं का और आटे का कट्टा लिया है और एक मैंने ली है पुरानी बेडशीट जो बिल्कुल ही हमारी पुरानी हो चुकी है, जो यूज नहीं आती है, उसका हम इसमें रीयूज करेंगे। तो देखिए, उसके लिए मैंने सबसे पहले बेडशीट कट करके ले ली है और उसके ऊपर मैंने कट्टा रखा है और उसके ऊपर फिर बेडशीट रखी है और फिर मैंने इसमें सिलाइयाँ लगा दी हैं। इनका मैं मेजरमेंट भी आपको बताऊंगी। और एक देखिए पीस मैंने ऐसे कट करके लिया है और उसके ऊपर ऐसे ओवरलैप करते हुए हम इसको रखेंगे बेडशीट को और इसमें हम दो तीन सिलाइयाँ लगा लेंगे। यहाँ पर लगाएंगे सिलाइयाँ इसमें लंबी लंबी। तो इसकी चौड़ाई है वो है दस इंच की और इसकी जो लंबाई है वो है साढ़े सैंतालीस इंच की, यानी forty seven point five inch. एक जो हमने बड़ा पीस तैयार किया था उसकी चौड़ाई है बीस इंच की और इसकी लंबाई रहेगी फोर्टी टू इंच की, यानी बयालीस इंच की। अब देखिए, हमें यहाँ से इसको फोल्ड करना है एक किनोर से, ऐसे फोल्ड करके हमें इसके ऊपर सिलाई लगा लेनी है। और अब देखिए, जहाँ पे हमने सिलाई लगाई है वहाँ पर हमें यहाँ पर साढ़े चार इंच पे मार्क करना है और जहाँ पे मार्किंग की है वहाँ से कुछ इस प्रकार से इसको फोल्ड करेंगे और नोच लगा लेंगे एक निशान के लिए। दूसरी साइड भी इसको बिल्कुल सीधा कर लेंगे, साढ़े चार इंच पे नोच लगाएंगे उधर भी। और अब हमें क्या करना है, एक हल्की सी सिलाई लगा देनी है यहाँ पर किनोर की, तो हमें ध्यान रहेगा कि ये हमारे पास जो है एक्स्ट्रा पीस है साढ़े चार इंच का, ये बाद में हमारे यूज आने वाला है। अब हमें क्या करना है, इसका सेंटर निकालना है, तो इसको फोल्ड करेंगे यहाँ बीच में से और इसके सेंटर में हमें नोच लगा लेनी है दोनों साइड। अब इसको हम फैला देंगे और जो दस इंच चौड़ा कपड़ा था उसको भी हमें देखिए यहाँ से ऐसे करके कट कर लेना है और दूसरी साइड भी हमें इसके अंदर से बीच में से यहाँ से कट कर लेना है। अब देखिए, सेंटर से सेंटर मिलाना है तो देखिए इधर से तो ओपन है और इधर से देखिए फिनिशिंग वाला पार्ट है, तो जो फिनिशिंग वाला पार्ट है वो हमें देखिए साढ़े चार इंच जो हमने फोल्ड कर रखा है उसकी तरफ रखना है। इस चीज़ का हमें ध्यान कर ध्यान करना है। अब हम इसका सेंटर से सेंटर मिलाएंगे और यहाँ पर हमें क्या करना है, आधा इंच सिलाई मार्जिन छोड़ते हुए सिलाई लगा देनी है। अब हमें दूसरी साइड भी सेंटर से सेंटर मिलाना है इसका, जहाँ पे हमने सेंटर में नोच लगाया था नीचे वाले पार्ट के और ऊपर वाले पार्ट के दोनों को यहाँ से सील देंगे आधा इंच सिलाई मार्जिन छोड़ते हुए। अब देखिए, हमें सुई को नीचे की साइड ही रखना है और फिर यहाँ से कुछ इस प्रकार से घुमा लेना है इस पार्ट को और कॉर्नर पर आने के बाद भी देखिए ऐसे घुमा लेना है, सुई को नीचे ही रखेंगे और सिलाई लगाते जाएंगे इसमें।
तो जो सबसे आसान और सिंपल तरीका है storage bag बनाने का, वो मैंने आपके साथ शेयर किया है। और इसके अंदर मैं आपको एक और बहुत ही अच्छी ट्रिक बताऊंगी। जो अभी जो मैं सिलाई लगा रही हूँ तो इसको फिनिशिंग कैसे देना है, आपको अलग से कोई स्ट्रिप इसमें नहीं लगाना है और बहुत अच्छी फिनिशिंग देने का मैं आसान तरीका आपको बताने वाली हूँ। तो देखिए हमें क्या करना है, सबसे पहले तो जो कॉर्नर के ऊपर जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको कट कर लेना है, जो ज़्यादा बड़ा बड़ा है उसको कट कर लेना है। और अब हम इसको क्या करेंगे, कॉर्नर से अच्छे अच्छे से बाहर कॉर्नर निकालते हुए हम इसको सीधा कर लेंगे। अब देखिए हमें क्या करना है, यहाँ से दबाना है इसको, यहाँ ऐसे प्रेस कर लेंगे हाथ से और यहाँ से हमें क्या करना है, इस पर सिलाई लगा देना है। आधा इंच के लगभग हमें ये छोड़ के फिर सिलाई लगानी है। तो इससे देखिए क्या होगा, आपकी बहुत अच्छी फिनिशिंग आएगी, बाहर की साइड भी बहुत अच्छी फिनिशिंग आएगी, किनौर बन जाएंगे और अंदर की साइड भी जो मार्जिन है वो दब जाएगा इसमें और बहुत अच्छी फिनिशिंग आएगी। इससे आपको कोई भी अलग से आपको कोई भी पाइपिंग करने की ज़रूरत नहीं है। तो ये सबसे अच्छा तरीका है। तो देखिए हमें क्या करना है, इस वाले पार्ट के ऊपर आगे से ऐसे फोल्ड करते जाएंगे और इसको हमें फिनिशिंग देना है। बहुत अच्छे से ये आराम से आपका फोल्ड हो जाएगा। इतना एक्स्ट्रा कपड़ा ये रहता है क्योंकि आधा इंच पहले आपका सिलाई में गया था और आधा इंच अब आपका सिलाई में जा रहा है, तो ये एक इंच हो जाता है आगे और अच्छे से फिनिशिंग आ जाती है। ये देखिए हमें जहाँ जहाँ हमने सिलाइयाँ लगा रखी है वहाँ वहाँ कुछ इस प्रकार से इसमें हमें सिलाइयाँ लगाकर इस प्रकार से फिनिशिंग इसको कर लेना है। ये देखिए इधर भी सिलाई लगा रखी है तो इधर से भी हम इसको फिनिशिंग कर लेंगे। और ऐसे वाले storage bag जब हम मार्केट से ख़रीदने के लिए जाते हैं तो बहुत ज़्यादा महंगे मिलते हैं। और अभी सर्दियाँ आ गई है तो सर्दियों के कपड़े भी बाहर निकलेंगे तो बहुत ज़्यादा हमें storage bag चाहिए होते हैं। अब देखिए इधर की साइड से इस कन्नी को ऐसे फोल्ड करते जाएंगे और इसके ऊपर सिलाई लगाते जाएंगे। ज़्यादा हमें अंदर नहीं दबाने की ज़रूरत है, बस आपको फिनिशिंग देनी है यहाँ पर। तो थोड़ा थोड़ा भी आप अंदर फोल्ड करोगे तो भी आपका काम हो जाएगा। अब यहाँ से आपको मशीन को हटाना नहीं है, सीधा इसको नीचे तक लेकर जाएंगे ताकि ये नीचे से फिनिश हो जाएगा और ये कॉर्नर बन जाएगा इसमें। इस प्रकार से जब कॉर्नर बनते हैं तो बाहर की साइड भी बहुत अच्छी फिनिशिंग आती है bag में। ये देखिए अब हमें क्या करना है, इधर की साइड से देखिए ये जो कॉर्नर है इनको ऐसे पकड़ना है सीधे सीधे और ऐसे प्रेस कर लेना है और इसके ऊपर भी हमें सिलाई लगा देनी है। अब फिर से दूसरा जो कॉर्नर है उसको भी पकड़ेंगे ऐसे ही सेम तरीके से और इसके ऊपर भी सिलाई लगा देनी है। बिगनर्स के लिए मैं सिलाई लगा लगा के अच्छे से समझा रही हूँ एक एक स्टेप बाय स्टेप, ताकि आप कहीं पर भी कंफ्यूज ना हो और अच्छे से आपका storage bag बन जाए।
तो ये देखिए इसमें फिनिशिंग आ गई है, कहीं पर भी धागे वागे नहीं निकल रहे हैं। अब देखिए जो ऊपर से जो हमने इसका ढक्कन बनाया उसके ऊपर हमने साढ़े चार इंच का निशान लगा के हमने फोल्ड किया था उसको। अब देखिए यहाँ से एक क्या करेंगे हम, आधा इंच सिलाई मार्जिन को छोड़ते हुए, मतलब आधा इंच छोड़ते हुए कपड़ा फिर इसके ऊपर सिलाई लगा लेंगे। पहले मैंने किनौर की सिलाई लगाई थी ताकि हमें ध्यान रहे और सेंटर पार्ट निकालते टाइम कि ये हमारा एक्स्ट्रा पार्ट है। तो ये देखिए यहाँ पर भी फिनिशिंग हो गई है। ये देखिए सब तरफ मैंने सिलाइयाँ लगा ली हैं। ये देखिए इससे देखिए बाहर की साइड भी किनौर बन गई और देखिए अंदर भी कोई धागे वागे नहीं निकल रहे हैं। अब आपको क्या करना है, अंदर की साइड जो आपने ऊपर से ढक्कन बनाया उसके ऊपर ये वेलक्रो रखने हैं और जो सॉफ्ट वाले पीस हैं वो ऊपर ढक्कन के ऊपर रखने हैं और हार्ड वाले पीस हैं वो यहाँ पर लगा देने हैं। ये देखिए यहाँ पर लगाएंगे इस साइड से। तो ये देखिए इस प्रकार से हमारा storage bag घर पर ही वेस्ट मटेरियल से बनकर तैयार हो जाता है। कोई आपका पैसा इसमें खर्च नहीं हुआ है और बनाने का जो सबसे आसान तरीका वो मैंने आपके साथ शेयर किया है। तो फ्रेंड्स मैं उम्मीद करती हूँ आज का ये वाला आइडिया आपको पसंद आया होगा। देखिए इधर से आप इसकी हाइट है वो दस इंच की है और इधर से जो चौड़ाई है वो सत्रह इंच के लगभग है और इधर से उन्नीस इंच का है। तो देखिए फुल storage bag बनकर तैयार हो जाता है। ये देखिए इसकी कितनी अच्छी फिनिशिंग आई है और वेस्ट मटेरियल से बनकर तैयार हो जाता है। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए, बाय।